Alright ladies and gentleman, so Nifty ने अपनी अपर रेंज को ब्रेक कर दिया है, ब्रेकआउट देने का प्रयास किया है और ये है मंडे के लिए पूरा ट्रेड सेटअप। काफ़ी इंटरेस्टिंग बातें हैं डिस्कस करने के लिए, लेकिन लास्ट ट्रेडिंग सेशन में कुछ बहुत इंपॉर्टेंट बातें कही थी और आज आपको उसका इफेक्ट देखने को मिला है। ये है जुलाई 14 का ट्रेड सेटअप जो मैंने लास्ट टाइम दिया था। उसमें मैंने आपसे कुछ सेक्टर्स की चर्चा की थी। क्यों की थी? क्योंकि यूएस का जो मेजर न्यूज़ आने वाला था उसके बेसिस पे किस टाइप का प्रभाव पड़ रहा था उसका एनालिसिस करने के बाद मैंने तीन सेक्टर्स को हाईलाइट किया था, आईटी, मेटल्स, रियलिटी। इस न्यूज़ के बेसिस पे एनबीएफसी हमारा अपना फैक्टर्स की वजह से ये चार सेक्टर इन फोकस मैंने दिए थे और आज आप देख लीजिए आईटी सेक्टर सीधे साढ़े चार परसेंट दौड़ा है और दौड़ना था, डायरेक्ट कोरिलेशन है डॉलर इंडेक्स में ब्रेक डाउन होने की वजह से, मैंने एक्सप्लेन भी किया था और यहाँ पे आपको लिखा दिख रहा है। अच्छा, आईटी सेक्टर के सपोर्ट की वजह से ही आज निफ्टी अपने अपर रेंज को ब्रेक करने में सक्षम रहा, लेकिन लास्ट में बैंक निफ्टी ने भी कुछ इंपॉर्टेंट रिवर्सल दे के निफ्टी को सहारा दिया है। क्या इंटरेस्टिंग इंपॉर्टेंट बातें हैं, अच्छी बातें पहले डिस्कस कर लेते हैं। निफ्टी ने अपर रेंज ब्रेक कर दी है, बैंक निफ्टी ने भी अपने सपोर्ट रेंज से शार्प रिवर्सल दिया है। अगर आप कैंडल देखोगे तो लोअर विक रिजेक्शन दिया है। एक इंटरेस्टिंग चीज जो आपको ध्यान रखनी है, निफ्टी अभी भी बैंक निफ्टी से स्ट्रॉन्गर है। अब जो नया बुल रन आएगा उसमें निफ्टी बैंक निफ्टी से स्ट्रॉन्गर रहेगा। तो आने वाले समय के लिए एक दो दिन बैंक निफ्टी आउट परफॉर्म कर दे तो उससे आपको लंबे ट्रेंड में कंफ्यूज नहीं होना है। लंबे ट्रेंड के लिए निफ्टी बैंक निफ्टी से मजबूत रहेगा। फंडामेंटल रीजन है इसके पीछे। उसके अलावा एक चीज जिस पे आपको ध्यान रखनी है वो है एफआईआई का डेटा। ऑब्वियसली आज का डेटा अभी मेरे पास नहीं है, आज शाम को आ जाएगा, लेकिन 13 जुलाई जब तक का डेटा है मुझे सीधे सीधे दिख रहा है एफआईआई के बाइंग ट्रेंड में बदलाव आ चुका है। स्टॉक फ्यूचर्स में जबरदस्त बिकवाली देखने को मिल रही है लगातार। हो सकता है आज का डेटा कुछ अच्छा आ जाए, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, बट कोई फर्क नहीं पड़ता है क्योंकि एफआईआई का मैं एक दिन के डेटा पे जज नहीं करता हूं, मैं ट्रेंड देखता हूं। एफआईआई का बाइंग का पूरा ट्रेंड था, मेरे पास तो डेटा है, मैं आपको शो कर देता हूं। पिछले चार महीने में एफआईआई ने कैश मार्केट में लगभग 62,000 करोड़ की खरीदारी की है। अब आप देखोगे पिछले एक हफ्ते का डेटा मैं बता रहा हूं, यहाँ पे साढ़े नौ हजार करोड़ के आसपास की स्टॉक फ्यूचर्स में बिकवाली की है। एफआईआई जब भी बेचना शुरू करता है तो ऐसा नहीं होगा खरीद रहा है तुरंत बेचना शुरू कर देगा, नहीं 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 नहीं, पहले वो डेरिवेटिव मार्केट में बेचेगा, फ्यूचर में बेचेगा, ऑप्शंस में बेचेगा, फिर कैश में बेचेगा। तो जो ब्रॉडर पॉइंट है, एफआईआई अभी बिकवाली शुरू तो नहीं हुई है, लेकिन खरीदारी का जो स्तर था, जो रफ्तार थी, उस पर ब्रेक लग चुका है। ये चीज आपको ध्यान रखनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। हमें आने वाले समय में किस चीज पे ध्यान रखनी है?
कि एफआईआई कब बेचना शुरू करेगा। बिल्कुल सिंपल है। अगर आप में से कोई किसी का भी सवाल है ये लाइफ टाइम हाई कहाँ तक जाएगा, क्यों जाएगा, ये सारे सवाल, सब सवाल का एक ही आंसर है, एफआईआई डेटा पे आप ध्यान दीजिए। जब ये बिकवाली करना शुरू कर देंगे तो आपके बढ़ने की रफ्तार में रुकावट भी आ जाएगी और रिवर्सल के संकेत आपको चार्ट में दिखने लगेंगे। चार्ट से पहले आपको ये डेटा बताना शुरू कर देगा, ध्यान रखिएगा। इसके अलावा कुछ इंटरेस्टिंग चीजें और है क्या? हाँ, डॉलर इंडेक्स ओवरसोल्ड होने के पास आ रहा है, हो सकता हो हंड्रेड को रीटेस्ट करें, बट बट सस्टेन नहीं कर पाएगा। डॉलर इंडेक्स में ब्रेकडाउन हो चुकी है। सेम चीज यील्ड में भी है। ये ग्लोबल एक्शन है। इस सब चीज को देखने के बाद ही मैं आपको स्ट्रेटेजी बताऊंगा। आज स्ट्रेटेजी काफी क्लियर है। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में बोला था वेट एंड वॉच कर लेते हैं, क्योंकि एक्सपायरी थी, डेटा नहीं था। आज डेटा है, आज लेवल्स भी है और आज स्ट्रेटेजी भी है। गेस करना काफी आसान है <laughs> किस साइड की स्ट्रेटेजी रहेगी। निफ्टी के चार्ट पे आते हैं। यहाँ पे आपको एक ग्रीन कैंडल देखने को मिल रही है, एक स्पिनिंग टॉप की फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है और वॉल्यूम आप देखोगे अबव एवरेज वॉल्यूम थे। लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह नहीं है कि कैंडल क्या है, इंपॉर्टेंट बात यह है कैंडल ने किया क्या है, कर्म ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये आपका एक रेक्टेंगुलर चैनल में ट्रेड कर रहा था जिसका अपर लेवल मैंने आपको बताया था 19525 का है। आज आप देखोगे बिल्कुल उसके ऊपर जाके क्लोजिंग देने में सक्षम रहा है, ये ही ब्रेकआउट करने का प्रयास कर रहा है। अच्छा, ब्रेकआउट में दो ही सिनेरियो होते हैं, या तो एक तरफा आगे बढ़ेगा या तो एक बार रीटेस्ट करेगा फिर से 19500, 19450 के लेवल, फिर मूव करेगा। जो भी करेगा आपको एक्शन बुलिश साइड पे ही करने को मिलेगा। अगर रीटेस्ट करेगा तो ज्यादा बेटर है, तब आपको फिर से एंट्री के पॉइंट मिल जाएंगे। इसके अलावा आज वीकली क्लोजिंग भी है, तो वीकली चार्ट पे देखोगे, इनफैक्ट वीकली चार्ट ज़्यादा मजबूत है। आज आप देखोगे वीकली टाइम फ्रेम में भी एक ग्रीन कैंडल है, लेकिन वॉल्यूम देखो क्या जबरदस्त वॉल्यूम पे हुई है। इससे भी इंपॉर्टेंट बात है, अगर आप लास्ट वीकली कैंडल को देखोगे तो एक अपर विक रिजेक्शन हुई थी। आज वीकली क्लोजिंग के बेसिस पे भी इसने हाईएस्ट वीकली क्लोजिंग दी और इस वाली कैंडल को निगेट कर दिया है। ये भी एक अच्छी बात है। शॉर्टेड टाइम फ्रेम में 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे अगर आप देखोगे बहुत इंटरेस्टिंग एक्शन हुआ है। दिन के दौरान मार्केट कंसोलिडेटेड था, लेकिन लास्ट आधे घंटे में तेजी आई है। आपको सरप्राइज नहीं होना चाहिए, दो ही रीजन है। एक, बैंक निफ्टी का ये सरप्राइजिंग था, लेकिन दूसरा क्योंकि थोड़ा सा आपको ये सपोर्ट मिल गया खरीदारी का। वैसे भी उन्नीस पाँच सौ पे आप जानते हो एक करोड़ के आसपास मंदी के कॉन्ट्रैक्ट फंसे हुए थे। फिर आज आपको बेसिकली शॉर्ट कवरिंग देखने को मिली है, जिसने निफ्टी को उन्नीस पाँच सौ पचास के ऊपर क्लोजिंग करवा दी है। यहां से अगर हम लोग ऑप्शन चेन पे चलते हैं निफ्टी की, इंटरेस्टिंग है, बिल्कुल क्लियर डेटा है और बुलिश साइड पे है। सबसे पहला सपोर्ट की बात कर लेता हूँ। 19500 ऑप्शन चेन के हिसाब से पहला और बड़ा सपोर्ट है। रीजन क्या है? रीजन है कि यहाँ पे एक करोड़ से ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट हैं, आज लगभग पैंता फोर्टी वन लाख भी जुड़े हैं, लेकिन उसके अलावा यहाँ पे साठ लाख मंदी के कॉन्ट्रैक्ट फंसे भी और आप <laughs> देखोगे आज चौंतीस लाख कमों के भी आए हैं। शॉर्ट कवरिंग आपको यहीं पे ऑप्शन चेन में देखने को मिल रही है, ये इंपॉर्टेंट है। तो बेसिकली आपको सिंपल शब्दों में बोलूँ तो अगर आप बुलिश साइड पे हो तो मंडे के लिए 64 पॉइंट का आपके पास मार्जिन ऑफ सेफ्टी है। जब तक आप उन्नीस पाँच सौ के नीचे जाके ट्रेड नहीं करना शुरू कर देते हो तब तक आप बुलिश हो, और ये बुलिश जो लाइफ टाइम हाई के आप ऊपर हो वो कंटिन्यू होगा ट्रेंड, ठीक है। लेकिन ये पहला सपोर्ट है ऑप्शन चेन के हिसाब से, लेकिन अगर आप प्रॉपर टेक्निकल ऑप्शन चेन मिला के देखोगे सबसे इंपॉर्टेंट सपोर्ट उन्नीस चार सौ से उन्नीस तीन सौ की रेंज में है। मैं स्ट्रेटजी में इसको ऐड करूंगा, ये हमारी सबसे इंपॉर्टेंट रेंज है, बट फिर भी यहीं पे लिख देता हूं। ऊपर रेजिस्टेंस, यार सच बोलूं तो रेजिस्टेंस बचा ही नहीं है ऑप्शन चेन में। उन्नीस छह सौ पे सिर्फ सिक्सटी टू लाख कॉन्ट्रैक्ट है, नौ लाख आज जुड़े हैं और हाईएस्ट आज नाइनटीन सेवन फिफ्टी पे जुड़े हैं। रेजिस्टेंस बचा नहीं है यार, लाइफ टाइम हाई पे वो पता ही नहीं रहता है कहाँ जाके ये बाजार रुकेगा। तो जो सेलर्स हैं मंदी करके कॉल बेच के मंदी कर रहे हैं, उनके पास कॉन्फिडेंस की कमी साफ-साफ नजर आ रही है और आज हफ्ते के लास्ट दिन आपने बुलिश एक्शन दिखाया है। पुट कॉल रेशियो बात कर लेते हैं, क्योंकि बुलिश एक्शन दिखाया तो थोड़ी ऊपर जरूर आई है, लेकिन ज़्यादा घबराने की बात नहीं है। 1.32 पे है, 1.11 से आई है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन एक्सपायरी के स्टार्ट में बहुत ऊपर तो नहीं है, लेकिन अगर और ज़्यादा एक तरफा भागेगा तो आपको इस पे ध्यान रखना है, मतलब इसको आज इग्नोर नहीं करना है, इसको आपको अपने दिमाग में रखना है। एडवांस डिक्लाइन कल काफ़ी ख़राब था, फिर से आज अच्छा हो गया। अच्छा, ये ट्रेंड देखने को मिल रहा है, एक दिन जैसे ही एडवांस डिक्लाइन खराब होता है फिर आने वाले एक दो दिन सही हो जाता है। दो दिन खराब मिला है, डेटा मैं हर दिन नोट कर रहा हूँ। डिस्ट्रीब्यूशन इसी तरह से होता है। आज तो ज़बरदस्त एडवांस डिक्लाइन देखने को मिली है, 2.6 के आसपास है, यानी आप ये सोचो दो शेयर जो गिर रहे थे उसके सामने पांच शेयर बढ़ रहे थे, बहुत ज़्यादा मजबूती है। ये मजबूती nifty 50 में भी देखने को मिली, 33 शेयर ऊपर थे और 17 शेयर नीचे थे। वॉलेटिलिटी इंडेक्स विक्स की बात कर लेते हैं। विक्स को अगर आप देखोगे तो अपने सबसे निचले स्तर पे आ चुकी है। मैंने आपको रेंज बताई थी 10.6 से 11.8 की, 10.6 पे आ चुकी है निचले स्तर पे। मेरा मानना है यहाँ से विक्स थोड़ी ऊपर बढ़ सकती है, ग्यारह, ग्यारह पॉइंट दो की तरफ इसको आना चाहिए, जैसे अब वीकली एक्सपायरी की तरफ बढ़ते हो।
इसके अलावा आइए बैंक निफ्टी पे चलते हैं। इंटरेस्टिंग एक्शन जो आज बुलिश क्लोजिंग आपने दी है शानदार, उसके पीछे बैंक निफ्टी का आता है। सबसे पहले अगर हम लोग डेली टाइम फ्रेम पे आएंगे, बैंक निफ्टी में एक बुलिश फॉर्मेशन हुआ है, आप इसको बुलिश हैमर या ड्रैगन फ्लाई डोजी कह सकते हो। देखो प्रॉपरली तो ये लोअर विक काफ़ी अच्छी है, लेकिन बॉडी ग्रीन होनी चाहिए अगर आप थियोरेटिकली सही बात करोगे, लेकिन फिर भी बिल्कुल सपोर्ट से रिवर्सल लिया है, लेकिन वॉल्यूम काफ़ी कम थी बैंक निफ्टी में सरप्राइजिंगली। उसके अलावा मैं वीकली टाइम फ्रेम पे आऊंगा और मैं काफ़ी इंटरेस्टेड हूँ पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे आने के लिए। वीकली फॉर्मेशन देखोगे तो डोजी का फॉर्मेशन है और लगभग एवरेज वॉल्यूम पे हुआ है। तो एक चीज़ देखने को मिला है, बैंक निफ्टी में उस टाइप का बुलिश फॉर्मेशन अभी भी नहीं है। डेफिनेटली नीचे से सपोर्ट आया, लेकिन वो निफ्टी वाली बात नहीं है बैंक निफ्टी में। इनफैक्ट अगर आप प्रॉपरली देखोगे तो निफ्टी बैंक निफ्टी थोड़ा सा अलग दिख रहा है, बैंक निफ्टी कमजोर दिख रहा है। इसके अलावा शॉर्टर टाइम फ्रेम पे चलते हैं। इंटरेस्टिंग होगा देखना कि कौन किसको खींचता है, क्या बैंक निफ्टी निफ्टी को खींचेगा ऊपर नहीं बढ़ने देगा, या निफ्टी बैंक निफ्टी को खींच लेगा ऊपर के साइड। देखो बुलिश एक्शन करना है तो निफ्टी बेटर है, बिल्कुल क्लियर है। बेयरिश के साइड में बैंक निफ्टी बेटर है। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे जो मैं दिखा रहा हूँ, लास्ट में बैंक निफ्टी में शानदार तेजी आई और बिल्कुल क्रिटिकल सपोर्ट चाहिए। जो सपोर्ट रेंज हम लोग बार बार चर्चा कर रहे हैं, nineteen forty four five hundred, forty four four hundred, बिल्कुल आज फोर्टी फोर फोर फिफ्टी से रिवर्सल लिया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल से लिया है। और अगर आप आईसीआईसीआई बैंक देखोगे, एचडीएफसी देखोगे ना, तो बिल्कुल सेम फॉर्मेशन में यहाँ पे आपको एक बार शो कर देता हूँ। तो एक तरह से ये दोनों स्टॉक्स का कुछ ना कुछ रीज़न था, जैसे कल रिलायंस का रीज़न था, बिल्कुल सेम टाइप के फॉर्मेशन है, लास्ट में तेज़ी से भागा है। सेम अगर आपको एचडीएफसी बैंक भी दिखा दूं मैं, तो बिल्कुल उसी टाइप का एक्शन देखने को मिला है। आइए बैंक निफ्टी के ऑप्शन चेन में आते हैं। बैंक निफ्टी के ऑप्शन चेन निफ्टी जितनी अभी भी बुलिश नहीं है, बैंक निफ्टी रिकवर करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन वो बात नहीं है। सपोर्ट की बात कर लेते हैं सबसे पहले फोर्टी फोर फाइव हंड्रेड पे सबसे पहला, सबसे बड़ा, सबसे इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। ये चीज़ यहाँ पे क्लियर निकल के आती है, चौबीस लाख है, तेरह लाख आज जुड़े हैं। उसके अलावा अगर आप पूछोगे बैंक निफ्टी में फोर्टी फोर एट हंड्रेड पे युद्ध चल रहा है, यहाँ पे आप देखोगे ऑलमोस्ट बराबर कॉन्ट्रैक्ट है और यहीं पे आप चल रहे हो, तो इस पे आप ध्यान रखिएगा। अच्छे खासे कॉन्ट्रैक्ट भी हैं, बीस बीस लाख के आसपास कॉन्ट्रैक्ट हैं। जस्ट 200 पॉइंट ऊपर 45,000 पे सबसे बड़ा रेजिस्टेंस है आपका, यहाँ पे 31 लाख कॉन्ट्रैक्ट है, आर वन है। बट अगर आप प्रॉपरली देखोगे सबसे ज्यादा जुड़े हैं फोर्टी फाइव टू हंड्रेड पे, यानी बेयरिश एक्शन थोड़ा सा शिफ्ट हुआ है ऊपर के साइड। बेयर्स को लग रहा है हो सकता है एक बार 45,000 को तोड़ के फोर्टी फाइव टू हंड्रेड की तरफ बढ़े। तो मैं प्रॉपरली बोलूँ तो ये पूरी 200 पॉइंट की रेजिस्टेंस जोन निकल के आती है बैंक निफ्टी में, जिसको मैं आर वन स्टार के नाम से कह देता हूँ। दूसरी रेजिस्टेंस जोन फोर्टी फाइव फोर हंड्रेड से फोर्टी फाइव फाइव हंड्रेड की रेंज में निकल के आती है। इसके अलावा बैंक निफ्टी की पुट कॉल की भी चर्चा कर लें। बैंक निफ्टी की पुट कॉल रेशो वन से भी कम है, 0.86 है। तो लोअर साइड पे आप देख रहे हो ना, निफ्टी की कहाँ 1.3 है और इसकी 0.86 है, डाइवर्जेंस है क्लियरली। 0.78 से हल्की सी ऊपर आई है। बैंक निफ्टी में एडवांस डिक्लाइन की बात कर लें तो 9 शेयर ऊपर थे और सिर्फ और सिर्फ 3 शेयर नीचे थे। पीएसयू बैंकिंग सेक्टर की चर्चा कर लेते हैं। यह as a indicator of mid cap small cap traders के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। आज आप देखोगे आउट परफॉर्म कर रहा था बैंक निफ्टी को और 0.8% से तेजी दिखाया है, ये एक अच्छा संकेत है। आइए सीधे स्ट्रैटेजी पे चलते हैं। स्ट्रैटेजी बिल्कुल क्लियर है। अच्छा, स्ट्रैटेजी के पहले मैं आपको एक चीज़ ज़रूर बता दूं, ये जो सेक्टर्स मैंने आपको दिए हैं ये अगले 1 से 2 क्वार्टर यानी 3 से 6 महीने तक के हैं। आपको बार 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 इसमें मौका मिलेगा। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो इसको वॉच लिस्ट में लगा के रखो, ये सेक्टर्स ही भागेंगे। इनके कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक्स आप देखो जो अच्छे हैं और उसमें आपको तेजी करने का मौका मिलेगा। आज आप देखो सारे आईटी में हर एक शेयर भाग रहा है, चाहे अच्छा हो खराब हो कुछ भी हो, सब भाग रहा है। ध्यान रखिएगा इसको, कल ही बताया था और आज एक्शन हो गया। सबसे पहले स्ट्रेटेजी, ऑब्वियसली क्योंकि आप लाइफ टाइम हाई पे हो और आपने अपर रेंज ब्रेक किया तो बुलिश साइड पे ही रहना पड़ेगा। बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी का यूज करेंगे। लेवल्स मैं आपको अभी तुरंत बता देता हूं, लेवल्स पहले चर्चा कर ही लेते हैं। निफ्टी के केस में पहला सपोर्ट है उन्नीस पाँच सौ का, लेकिन जो बेस्ट लेवल निकल के आता है वो है 19425 से 19350। इस रेंज में आता है तो डेफिनेटली आप बाय ऑन डिप्स कर सकते हो। अगर मूड माहौल सही हो, जैसे आपको देखना है डाउ फ्यूचर्स पॉजिटिव हो, सब कुछ पॉजिटिव हो, बैंक निफ्टी ज्यादा गिर नहीं रहा हो, तो एक बार अगर आप चाहो तो 19500 पे भी देख सकते हो, बट बट बेस्ट लेवल तो 19425 से 19350 है। यहाँ पे आता है डेफिनेटली आपको बाय ऑन डिप्स के लिए लेवल परफेक्ट लेवल है। स्टॉप लॉस क्या है, 19275 का है। इसको आप क्लोजिंग बेसिस पे शिफ्ट करके 19300 लाना चाहो तो ला सकते हो, आपकी मर्जी है। रेजिस्टेंस है ही नहीं, लाइफ टाइम हाई पे रेजिस्टेंस की चर्चा नहीं करेंगे। बैंक निफ्टी की नीचे सपोर्ट अब सिर्फ एक ही क्लियर निकल के आ रहा है, 44,500 से 44,400, 100 पॉइंट की रेंज है, सपोर्ट की रेंज है। यहाँ पे स्टॉप लॉस निकल के आती है 44,400। अगेन मैं कहूंगा यार, अगर नीचे आता है बुलिश साइड पे आता है तो मैं निफ्टी को ही प्रीफर करूंगा बुलिश सेक्शन के लिए रेदर देन बैंक निफ्टी। मेरी प्रेफरेंस निफ्टी रहेगी। ऊपर के साइड बैंक निफ्टी में अगेन ये मैंने ऑप्शन चेन में ही क्लियर कर दिया, forty four, forty five thousand option chain के हिसाब से और 45,200 ये भी ऑप्शन चेन के हिसाब से। रेजिस्टेंस 45,400, 45,500 ये सेकंड रेजिस्टेंस की जोन है। देखो बैंक निफ्टी में जैसे निफ्टी में एक लेवल था ना 19,525 का, जिसके ऊपर बैंक निफ्टी ब्रेकआउट दे दिया, नई तेजी की शुरुआत करने की कोशिश कर रहा है। बैंक निफ्टी में वो लेवल अभी भी क्रॉस नहीं हुआ है, वो लेवल है 45,400 का क्लोजिंग बेसिस पे। बैंक निफ्टी जब तक इस लेवल को क्लोजिंग बेसिस पे निकाल नहीं देता ना, तब तक बैंक निफ्टी में कोई ब्रेकआउट नहीं है, कोई नई तेजी नहीं है ऑब्वियसली।
ये रिकवरी है बैंक निफ्टी में। अच्छा, ये तो है बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी। दूसरी, अगर मान लीजिए एक तरफा भागता है, ये तो तब है चलो एक बार ऊपर गया, हल्का सा रिवर्स होके नीचे आया, जो आ सकता है। लेकिन अगर एक तरफा भाग गया तो, तो आप अगर सेफली एंटर करना चाहते हो तो बुल कॉल स्प्रेड्स टाइप की स्ट्रेटेजी या जो भी स्ट्रेटेजी जिसकी रिस्क टू रिवॉर्ड वन से ज्यादा है, मैं तो प्रेफर करूंगा बुल कॉल स्प्रेड, क्योंकि डायरेक्शनल ट्रेड करना है। ये इस टाइप की स्ट्रेटेजी के साथ भी ट्रेड कर सकते हो। इसमें बेनिफिट क्या है कि आप तेजी में पार्टिसिपेट भी कर लोगे और आपकी रिस्क भी बहुत कम रहेगी अगर आप गलत हो जाते हो, और डिप मिलती है तो तुरंत आप प्रॉपरली लेवल से एंट्री कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ ये ओवरऑल एनालिसिस आपको पसंद आया। अगर ऐसा है तो उसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। वीक एंड हो चुका है। अच्छा, लास्ट में आप सभी को मेरी तरफ से कॉन्ग्रेचुलेशन। इसरो ने क्या कमाल काम किया है, हम सभी देशवासी उन पे काफ़ी ज़्यादा गर्व करते हैं और हमारे लिए ये काफ़ी गर्व की बात है। Thank you so much. आज इसरो को सल्यूट हमारी तरफ से। Take care.